और बुलिटिन के शुरुआत करेंगे एक दुखत खबर के साथ जो आ रही है ग्रेटर नोइडा से ग्रेटर नोइडा के बादलपुर्ख शेत्र में होंडा मोटर्स कमपनी के करमचारियों को रोडवेज बस ने कुचल दिया है इस हादसे में चार लोगों की दर्दनाक मौत हुई है जबकि तीन लोग अभी गंभी रूप से घायल बताये जा रहे हैं इन तीनों घायलों का इलाज इस वक्त चल रहा है दिली रेफर कर दिया गया है इन लोगों को तो अब इनका इलाज दिली में चलेगा फिलहाल पुलिस आज़िस्टी जाच में जुटी है तो रोडवेज बस ने कुचल दिया है होंडा मोटर्स के करमचारियों को उत्तर प्रदेश के ग्रेटर नौइडा की ये खबर है गुरुवार को सुबह बड़ा रोड एक्सिडेंट हुआ है साथ लोगों को कुचल दिया गया तीन लोग गंभी रुप से खायर जबकि चार लोगों की मौत हो चुकी है हाला कि बस चालग घटना के बाद से मौके से फरार चल रहा है जब पुलिस मौके पर पहुँची तो घायलों को इलाज के लिए पहुचाया गया बस को कबजे में लिया रहा है एक व्यक्त की दोराने इलाज मुक्त हुआ है तीन लोगों को देले रिफर किया रहा है जहां उनका इलाज चल रहा है चालग की गिरफतारी के लिए टीम लगातार दबिश दे रही है अन्मे में देख करवाई की जा रही है और इस खबर पर ज्यादा जानकरी के साथ मेरे सहयोगी बलराम पांडे जोड़ जोड़ जोके है बाह है पूरा मामला क्या बस चलाते चलाते ड्राइवर को जपकी लग गई थी या फिर अचानक से डिस्बैलेंस हो गई गाड़ी तेज रफतार थी इस वजह से एकसिडेंट हुआ या गल्ती उन साथ लोगों की थी उन करमचारियों की थी क्या हाया है पूरा मामला सामने कोई CCTV फोटेज या कुछ हाया है क्या देखिए हार्दी की इस पूरे मामले की जाछ नुएड़ा पुलिस कर रही है और पुलिस का कहना है कि जो चालक है इसकी गरतारी के लिए टीमें लगाई गई है और उम्मीद जता आई जा रही है कि जल्दी उसे गरतार कर लिए जाएगा अगर हम पूरे मामले की बात करें तो जो होंडा करमचारी है वो चुटी होने के बाद अपने घर के लिए जा रहा है थे उसी दौरान एक उत्तर प्रदेश की रोड़ बेश पस काफी रवतार चाती हुई नजर आई और उसने साथ लोगों को टक करमारी जिसमें सभी गंभी की हालत गंभीर देखी गई तो उन्हें दिल्ली रेफर किया गया है दिल्ली में उनका इलाज चल रहा है लेकिन तीनों की हालत बेहत गंभीर बनी हुई है बलराम जो एकसिडेंट जिस जगह पर हुआ है वो बादलपुर्क शेत्र बताया जा रहा है एक्जेक लोकेशन क् अब पुलिस को जानकारी मिली थी इस पूरे मामले की तो हलकी हलकी रोसनी निकल रही थी उस दौरान पुलिस मौके पर पहुंची जो घायल थे उनको वहां अस्थानी लोगों की सहायता से अस्पताल में भरती कराया गया उप्चार उनका शुरू हुआ लेकिन एक की वहा किस तरीके से हुआ क्या ड्राइबर को नींद आ गई थी या तेज रफ्तार थी यह मामला तभी अस्पस्ट हो पाएगा जब ड्राइबर से पूस्ताच की जाएगी तभी सारे तथ निकल के आएंगे हलाकि पुलिस का कहना है कि हम कड़ी कारवाई करेंगे क्योंकि चार लोगों की मौत हो चुकी है तीन लोग अभी भी जिंदगी और मौत से जूच रहे हैं तो ऐसे में घटना बेहत दर्दनाक है लेकिन देखने वाली बात यह होगी कि चालग जब गिरफतार होता है तो क् कि अधिकांस यह देखा जाता है हार्दिक की जब भी कोई कारवाई पुलिस करती है तो चालग यही कहता है कि ब्रेक नहीं लगा है इस वज़े से यह हास्ता हो गया लेकिन इस पूरे मामले में क्या कुछ निकल के आता है इस पर भी हमारी नजर रहेगी और जैसे ही लबड एरिया है जहां पर अक्सर लोगों का आना जाना होता रहता है अगर ऐसा एरिया होगा तो निश्चे तोर पर CCTV फुटेज भी जल्दी सामने आ जाएंगे और प्रत्यक्षदर्शी भी पुलिस पूरे मामले की इन्वेस्टिगेशन कर रही है आज पास के इलाकों में ये भी चेक कर रही है कि कहीं कोई CCTV कैमरा तो नहीं लगा था जिसकी वज़े से उस तस्वीरे उसको मिल सके जिससे ये पता चल सके कि आकरकार हाथसा जो है वो किस तरीके से हुआ था यानि अभी ये मामला पूरा प्रात्मिक तोर पर देखा जा रहा है बहुती नया नया सा मामला है इसलिए बहुत सारे खुलासे बहुत सारे सवालों के जवाब अभी मिलने बाकी है निश्वेथ ही हम आपसे फिर एक बार जुड़ेंगे जब आपके पास कोई अपडेट ह और इस मामले में कोई नया पहलो जुड़ेगा बहुत बहुत शुक्रिया